राधिक्रिश्न दोस्तो नारत भक्ति के ग्यारवे सूत्र में नारत जी ने इसका वर्नन किया है मीत्रो जब हम कार्य करते हैं कोई भी कार्य तो उसके दो पहलों को देखते हैं पहला, यदि ये कार्य कर लिया जाए, तो इससे ये लाब मिलेगा, फिर उस लाब को हम भोगेंगे, ये कार्य करूंगा तो मुझे धन मिलेगा, उस धन से मुझे सुख मिलेगा, ये है प्रभू से विमुख बात, और शास्ट्र विरुथ कारियो, परन्तु सादक को कैसा कार करना चाहिए कि ये किया जाए तो प्रभु की प्रसन्नता होंगी और ये किया जाए तो धन आएगा और उस धन से हम ठाकुर संत साधु सेवा करेंगे जिससे प्रभु की प्रसन्नता होंगी इससे कही भी खुद के सुख की बाते नहीं आती प्रभु की प्रसन्नता के लिए उसके रिदय में भाव बनता है, संकल्प उठता है, और ये भी उतनी ही सत्य की बात है, कि जो प्रभु को विमुख करने वाले कार्य है, वो प्रेमी उपासकों से होते ही नहीं है, अब इसे हम प्रभु के लिलाही समझे, क्योंकि सादक सदैव विचार करता है, कि क्या इस कार्य से प्रभु प्रसन्न होंगे भी या नहीं, यदि नहीं होंगे तो ये कार्य वो कभी नहीं करेंगे, तो मित्रो जिस कार्य से प्रभु प्रसन्न होते है, वो शास्त्र अनुसार कार्य, परन्तु जहां खुद के सुख के लिए कार्य होते हैं वे शास्त्र विरुद्ध कार्य कहलाते हैं जैसे उपर बताया ठीक वैसे ही किन्तु अंजाने में भी सादकों के हाथ से शास्त्र विरुद्ध आचरन बनते जाते हैं ये जो हमारे गुरुजन महापुरुष जैसे चले थे भक्तिपत में, हमको भी वैसे ही चलना चाहिए, सादकों को, किसी के आशु देखकर, किसी की प्राथना सुनकर, अपने इश्ट या अपने शास्त्र गुरुजनों के आग्या का कभी उलंगन नहीं करना चाहिए नहीं तो हम फस जाएंगे कितने भी बड़े भक्त क्यों ना हो जहां आपने शास्त्र आग्या का उलंगन किया वहां आप बड़ी समस्या में फस जाओगे और यदी आज्या में हो तो समस्या में कोई फस नहीं सकता ये वो लक्षमन रिका है गुरु आज्या और शास्त्राज्या जिससे कोई भी कभी भी आपका हरन नहीं कर सकता पर यदी उस लक्षमन रिका के अंदर रहे तो यदी बाहर गए तो कई रावन है काम है क्रोध, लोब, मोह, मद, मत्सर न जाने कितने विकार आपके इर्द गिर्द होंगे लक्षमेन रेका के बाहर खड़े हो तो आईए एक सत्य घटना आपको बता दू श्री सदन जी महा भागवत बहुत बड़े भक्तत है, वो निकली थे श्री जगनात जी के दर्शन है तू किन्तु रास्ते में संध्या हुई तो उन्होंने भिक्षा है तू एक दर्वाजे को खट-कटाया तब एक नो युवती विवाहित स्री ने दर्वाजा खोला और वो इसकदर सदन जी को देख मोहित हो गई कि उसने गुजारिश की कि यदि वो यही बेट के भोजन पावे और यही रात्री बिताए तो अब सदन जी तो बड़े भोले भाले थे उस्त्री की मिठी मिठी बातों में आ गए और उन्होंने वही रात को रुकने का हवैसला लिया बस यहाँ पे वो शास्त्र विरुद्ध चले गए किसी सादू संत को किसी ग्रहस्त के बीच नहीं रुकना चाहिए और ना ही वहाँ बेट के भोजन पाना चाहिए बिक्षा लेके कही और जाना चाहिए था परन्तु उनसे अपराद बन गया और देर रात उस्त्री ने उनसे संग करने को कहा संबंद बनाने को कहा शारिरिक संबंद बनाने को कहा तब सदन जी बोले तुम विवाहिद होके तुम्हें पती होके ऐसे अपराद करती हो तब उस्त्री ने अपने ही पती का खून कर डाला और तब बोली अब मेरा कोई पती नहीं है अब आप मेरे साथ शारिरिक संबंद बनाईए तब सदंजी ने ऐसा कुछ नहीं किया तब स्त्री क्रोधित होके चिलाने लगी सारे गा परूब सदंजी के दोनों हाथ काट दिये गए पर मन में ठाकुर जी का चिंतन था वैसे ही कटे हाथ लेके वो जगनात पूरी चले गए और जगनात जी के सामने वो कटे हुए हाथों से नमस्कार करते हुए रोने लग गए तब इतनी बड़ी लीला हुई कि उनके दोनों हाथ वापस आ गए तब सदंजी ने शमायाचना माफी मांगी गुरुदेव को कि वे शास्त्र विरुद्ध गए तब ही ऐसा हुआ इसलिए मित्रो शास्त्र विरुद्ध जाने की चेश्टा कभी ना करे अन्यता बहुत बड़ी समस्या उत्पन न हो सकती है भक्ति में शेयर जरूर करे और भक्ति दुरूर करने है तू इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले राधे राधे